पुराणों में गंगा जी की अपार महिमा बताई गई है। जैसे गंगा वह है जो सीढ़ी बनाकर मनुष्य को स्वर्ग पहुंचा देती है, जो भगवत पथ को प्राप्त करा देती है, मोक्ष देती है, बड़े-बड़े पाप हर लेती है और कठिनाइयां दूर कर देती है। मनुष्य के दुख सदैव के लिए मिट जाने से उसे परम शांति मिल जाती है और वह जीते जी जीव मुक्ति का अनुभव करने लगता है। लेकिन विषय यह है कि गंगा स्नान करने पर भी पाप क्यों नहीं मिटते जब गंगा को इतना पवित्र बताया गया। तो कभी-कभी हमारे मन में यह शंका होती है कि हमने अनेक बार गंगा जी में स्नान कर लिया है और वर्षों से गंगा जल का भी हम सेवन कर रहे हैं, फिर भी हमारे दुख, चिंता, तनाव, भय, कलेश और मन के संताप क्यों नहीं मिटे? हमारे जीवन में शांति क्यों नहीं हमें मिली? इसका बहुत सीधा सा उत्तर है, मनुष्य का और भगवान और उसके वचनों पर विश्वास न करना। शास्त्रों और पुराणों में जो भगवान के ही वचन है, यदि हम तर्क न करके पुराणों की वाणी पर विश्वास और उसका फल लेने के लिए अमिट अटूट विश्वास रखें तो फल अवश्य मिलेगा। ध्यान रहे, देवता, वेद, गुरु, मंत्र, तीर्थ, औषधि और संत ये सभी श्रद्धा विश्वास से ही फल देते हैं, तर्क से नहीं। इस बात को एक सुंदर कथा के द्वारा समझा जा सकता है। एक बार भगवान शंकर व मां पार्वती घूमते हुए हरिद्वार पहुंचे। पार्वती जी ने शंकर जी से पूछा, हजारों लोग गंगा में स्नान कर रहे हैं, फिर भी इनके पापों का नाश क्यों नहीं हो रहा? भोलेनाथ ने उत्तर दिया, इन लोगों ने गंगा स्नान किया ही नहीं है, ये तो केवल जल में स्नान कर रहे हैं। अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि वास्तव में गंगा में किसने स्नान किया। भगवान शंकर ने गंगा जी के रास्ते में एक गड्ढा बनाकर उसे जल से भर दिया और साधारण मानव के वेश में उस गड्ढे में खड़े हो गए। शंकर जी कंधे तक जल में डूबे हुए थे। उन्होंने पार्वती जी से कहा कि तुम गंगा स्नान करके आने वालों से निवेदन करना कि मेरे पति को इस गड्ढे से बाहर निकाल दें, लेकिन शर्त यह है कि तुमने और अपने जीवन में कोई पाप नहीं किया तभी इन्हें बाहर निकालने की कोशिश करना, अन्यथा इन्हें छूते ही तुम भस्म हो जाओगे। कई दिन बीत गए, हजारों लोग गंगा स्नान कर उस रास्ते से निकले, लेकिन शर्त सुनते ही शंकर जी को छूने की हिम्मत नहीं करते और यह कहते हुए चले कि हमने इस जन्म में तो कोई पाप नहीं किया, पर पूर्व जन्मों का क्या पता, पता नहीं हमसे क्या ही और पाप हो गया हो। एक दिन एक व्यक्ति ने आकर माता पार्वती से कहा, मैं आपके पति को इस गड्ढे से बाहर निकालूंगा। पार्वती जी ने पूछा, क्या तुमने कोई पाप नहीं किया है? उस व्यक्ति ने उत्तर दिया, मैंने बहुत पाप किए हैं, किंतु अभी अभी मैंने गंगा जी स्नान किया है, इसलिए मेरे सारे पाप नष्ट हो गए हैं, मैं निष्पाप हो गया हूँ। उस व्यक्ति ने जैसे ही भगवान शंकर को गड्ढे से बाहर निकालने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, शंकर जी स्वतः ही गड्ढे से बाहर आ गए।
भगवान शंकर ने पार्वती जी से कहा, इसने वास्तव में गंगा स्नान किया है, क्योंकि इसका विश्वास है, इसको विश्वास है कि गंगा में स्नान करने से सारे पापों का नाश हो जाता है। तो गंगा जी की कृपा सब पर होती है, लेकिन जरूरी क्या है? सिर्फ और सिर्फ विश्वास। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और जब भी आप गंगा स्नान करने जाएं तो गंगा स्नान ही करें, जल स्नान न करें। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में बड़े ही महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।